नमस्कार, जय माँ भारती। दोस्तों, अभी कुछ दिन पहले पाकिस्तान के पूर्व क्रिकेटर अब्दुल रज्जाक ने कहा है कि गानों की आवाज कहां से आ रही है, गाने कौन चला रहा है?
ओ पता नहीं जी कौन सा नशा करता है।
दोस्तों, इस रुकावट के लिए मैं आपसे एक क्षमा चाहता हूं। पता नहीं दो दिन से ऐसा हो रहा है, जब भी मैं अब्दुल रज्जाक का नाम लेता हूं ये गाना अपने आप बजने लग जाता है। कौन बजा रहा है, कहां से बजा रहा है, मुझे कुछ नहीं पता, लेकिन जब भी मैं अब्दुल रज्जाक का नाम लेता हूं ये गाना अपने आप बजने लग जाता है। खैर, मैं आपसे कह रहा था कि पाकिस्तान के जो पूर्व क्रिकेटर हैं अब्दुल रज्जाक, इन्होंने एक बयान दिया है। अपने बयान में इन्होंने ऐसा दावा किया है, ऐसा कहा है कि जो भारत की टीम है वो टैलेंट में पाकिस्तान क्रिकेट टीम के सामने कहीं दूर दूर तक खड़ी नहीं होती, बहुत ज्यादा नीचे है टैलेंट और एबिलिटीज के मामले में। यानी कि पाकिस्तानी क्रिकेट टीम भारत के मुकाबले पाकिस्तानी प्लेयर्स बहुत ज्यादा सुपीरियर हैं। और यही कारण है कि जो भारत है वो पाकिस्तान से खेलने से कतराता है, खेलता नहीं है, क्योंकि भारतीय टीम को डर लगता है कि वो पाकिस्तान से हार जाएंगे और इसीलिए भारत पाकिस्तान के साथ खेलना पसंद नहीं करता। ये अब्दुल रज्जाक ने कहा है। मतलब उनका कहना यह है कि हमारे जो विराट कोहली हैं, रोहित शर्मा है, के एल राहुल, ऋषभ पंत, हार्दिक पांड्या, जसप्रीत बुमराह, इन सबकी बाबर आजम, हसन अली, शाहीन अफरीदी, आजम खान, इन सबसे फटती है। <laughs>
ओ पता नहीं जी कौन सा नशा करता है।
बीड़ी पीता हूँ, दारू पीता हूँ, सिगरेट पीता हूँ, गांजा पीता हूँ, चरस पीता हूँ, अफीम पीता हूँ, स्मैक पीता हूँ, लोशन पीता।
दोस्तों, पाकिस्तान में अब्दुल रज्जाक जैसे लोगों की कोई कमी नहीं है और मैं तो बस ये जानना चाहता हूं कि ये लोग कौन सा नशा करके बैठते हैं। भैया उसका नाम हमें ही बता दो, हम भी कभी कभार उस नशे का मजा ले लें, हम भी वो नशा करके एक आधा पॉडकास्ट बना दें, लोगों को कुछ एंटरटेनमेंट कर दें, कॉमेडी कर दें। मुझे बड़ा शौक है कॉमेडी करने का, लेकिन मैं कर नहीं पाता, मेरे अंदर कॉमेडी का टैलेंट नहीं है, कॉमिक टाइमिंग नहीं है। तो मुझे भी उस नशे का नाम बता दो अब्दुल रज्जाक साहब, मैं भी भैया वो नशा करके एक आधा वीडियो बना दूं, क्या पता लोगों को पसंद आ जाए, लोग हंस हंस के लोटपोट हो जाएं, जैसे आपके इस बयान पे लोग हंस हंस के लोटपोट हो रहे हैं, बहुत पसंद कर रहे हैं भारत में। मतलब आप तो कपिल शर्मा से भी अच्छी स्टैंड अप कॉमेडी कर लेते हो अब्दुल रज्जाक साहब, आपका तो बहुत अच्छा टैलेंट है। आप क्यों क्रिकेट बोर्ड में नौकरी ढूंढ रहे हो भैया, क्यों उनके सामने हाथ फैला रहे हो कि आपको नौकरी दे दें? आपको तो स्टैंड अप कॉमेडी करनी चाहिए, अपना यूट्यूब चैनल बनाओ, स्टैंड अप कॉमेडी करो, बहुत ज्यादा स्कोप है इस फील्ड में आजकल। मतलब दोस्तों, अब्दुल रज्जाक ये कह रहे हैं कि ये पाकिस्तानी टीम जो है भारतीय टीम से बहुत ज्यादा सुपीरियर है। इस पाकिस्तानी टीम के खिलाड़ी जो करंट टीम है, मतलब ये पाकिस्तानी टीम जो इंग्लैंड में गई और इंग्लैंड की सी टीम नहीं, एक्स वाई जेड टीम बोलिए उसको, उससे हार गई। मतलब वो टीम कैसे बनी थी मैं आपको बताता हूं। ये लोग इंग्लैंड का दौरा करने के लिए गए, इनकी टीम, इनको ओडीआई और टी ट्वेंटी सीरीज खेलनी थी, लेकिन पहला मैच होने से दो तीन दिन पहले उनकी जो पूरी टीम थी, इंग्लैंड की टीम जिसको खेलना था, जो उनकी मेन टीम थी, पूरी की पूरी टीम, टीम क्या कोचिंग स्टाफ, सपोर्ट स्टाफ, सबको एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ, सबको कोरोना हो गया। जितने भी लोग टीम के साथ रहते हैं ना, तीस पैंतीस लोग, सबको कोरोना हो गया। उन्होंने रातों रात, मतलब वो टीम ऐसे बनाई गई कि कहीं की ईंट कहीं का रोड़ा, भानुमति ने पिटारा जोड़ा, जैसे तैसे करके भैया जो अवेलेबल था काउंटी खेलने वाला उसको बोला भैया तू फिट है ना, उसकी टेस्टिंग करो, कोरोना तो नहीं है, कोरोना नेगेटिव, आजा भाई तू खेल ले। बेन स्टोक्स की हालत ये थी मैच के दौरान कि उसको अपने खिलाड़ियों के, अपने प्लेयर्स के नाम तक नहीं पता थे, वो उनको उनके टी शर्ट के नंबर से बुला रहा था कि भाई जा फोर्टी टू तू बॉलिंग करा ले, अब वो फोर्टी फाइव तू जाके थर्ड मैन पे खड़ा हो जा, सेवेंटी थ्री तू मिड ऑफ पे चला जा। ऐसे तो वो मतलब प्लेयर्स को एड्रेस कर रहा था, उसको नाम ही नहीं पता थे। मतलब टीम ऐसे बनाई कि उसको पता नहीं था भैया कौन प्लेयर कहां से आया, कहां रहता है, कहां खेलता है, उसको कुछ नहीं पता था अपनी टीम के बारे में।
उस टीम ने इनको इतना बुरा हराया मतलब ओडीआई की पूरी सीरीज व्हाइट वॉश, तीनों के तीनों मैच हरा दिए। उस इंग्लैंड की टीम ने, वो काउंटी की टीम थी, वो इंटरनेशनल टीम नहीं थी, नेशनल लेवल टीम नहीं थी, काउंटी की टीम थी, डोमेस्टिक टीम। उस टीम ने इनको हराया नहीं, कन्विंसिंगली हराया। मतलब जिसे कहते हैं ना कि धूल चटा देना, मतलब सिर पकड़ के जमीन में गाड़ देना और नाक मतलब रगड़ रगड़ के जमीन में घसीटना, ऐसा हाल किया इनका, इतना बुरा हाल किया। अब्दुल रज्जाक कह रहा है कि ये पाकिस्तान की टीम जो इंग्लैंड की एक्स वाई जेड टीम से, काउंटी टीम से इतने बुरे तरीके से धूल चाट के आई, उस टीम से भारतीय टीम डरती है। और यही वो पाकिस्तान की सुपीरियर टीम थी जो जिम्बाब्वे के दौरे पे गई और वहां भी क्लीन स्वीप नहीं कर पाई। फुल स्ट्रेंथ पे खेले जिम्बाब्वे में भी इनके जितने मेन प्लेयर्स हैं सारे खेले, इन्होंने नए खिलाड़ियों को कोई चांस नहीं दिया, अपनी फुल स्ट्रेंथ टीम को खिलाया जो इनकी मेन टीम थी। और जिम्बाब्वे की वो जो टीम थी उसमें उनके एक दो मेन प्लेयर्स नहीं थे, उनको भी व्हाइट वॉश नहीं कर पाए ये लोग, उनसे भी दो मैच हार गए, एक टी ट्वेंटी हारे थे और एक ओडीआई हारे थे, मतलब जिम्बाब्वे से भी हार गए। फिर यही पाकिस्तान की सुपीरियर टीम वेस्ट इंडीज गई, टी ट्वेंटी सीरीज तो इनकी बारिश की वजह से हो नहीं पाई, टेस्ट सीरीज दो मैचों की टेस्ट सीरीज थी, वो भी पूरी सीरीज नहीं जीत पाए ये लोग, सीरीज लेवल हो गई। वेस्ट इंडीज से एक टेस्ट मैच हार गए और खुश हो रहे हैं कि भैया कितना क्लोज मैच था। अरे कितना क्लोज मैच था, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड या इंग्लैंड के साथ क्लोज मैच था क्या? वेस्ट इंडीज के साथ था, जो टेस्ट टीम की क्या रैंकिंग है वेस्ट इंडीज की, कभी सात पे होती है, कभी आठ पे होती है, कभी नौ पे होती है। वो वेस्ट इंडीज की टीम या करंट टीम जिसके ज्यादातर खिलाड़ी टेस्ट मैच खेलना ही नहीं चाहते, ना खेलना जानते, उस टीम के दसवें और ग्यारहवें नंबर के बल्लेबाजों ने पचास साठ रन की पार्टनरशिप करके पाकिस्तान को हरा दिया और ये लोग खुश हो रहे हैं कितना क्लोज मैच था। मतलब जैसे बड़ी एशेज हो रही हो, <laughs> ये ऑस्ट्रेलिया है और वो भैया इंग्लैंड था और बड़ा क्लोज मैच हुआ। नहीं, तुम पाकिस्तान थे और वो तुमसे भी बहुत ज्यादा गिरी हुई टीम थी, वेस्ट इंडीज थी। उसके बाद अब्दुल रज्जाक कहता है कि भैया ये जो भारत है पाकिस्तान से खेलने से डरता है क्योंकि पाकिस्तान की टीम टैलेंट में बहुत ज्यादा ऊपर है। अब ये बयान सुनने के बाद दोस्तों इंसान यही पूछ सकता है, मतलब ये ना पूछे तो क्या पूछे कि भाई कौन सा नशा करते हो, कौन सा सस्ता नशा है जो पूरा पाकिस्तान करके बैठा है, हमें भी तो नाम बताओ। इसी इंटरव्यू में अब्दुल रज्जाक ने यह भी कहा कि पाकिस्तान के एटीज़ नाइन्टीज़ के जो ऑलराउंडर थे इमरान खान, वो कपिल देव, भारत के ऑलराउंडर कपिल देव से बहुत बड़े क्रिकेटर थे, बहुत ज़्यादा टैलेंटेड थे। और दोस्तों अब्दुल रज्जाक की ये जो स्टेटमेंट है ना, ये पूरे पाकिस्तान के माइंडसेट को दर्शाती है। ये जो स्टेटमेंट है ये हमें बताती है कि अब्दुल रज्जाक ही नहीं बल्कि पूरे का पूरा पाकिस्तान आज भी अतीत में ही जी रहा है, वो आज में नहीं बल्कि कल में जी रहे हैं। दोस्तों आप पाकिस्तान का कोई भी न्यूज़ प्रोग्राम या टॉक शो उठा के देख लीजिए, किसी भी एक्सपर्ट को सुन लीजिए, बात जब इकोनॉमी और एजुकेशन की आती है तो ये लोग आज भी सिक्सटीज़ और सेवेंटीज़ का रोना रो रहे होते हैं, कह रहे होते हैं कि भैया सिक्सटीज़ और सेवेंटीज़ में हमारे जो कॉलेजेस थे, यूनिवर्सिटीज़ थी, वो इतनी अच्छी थी कि विदेशों तक से बच्चे पढ़ने आते थे। और विदेशों से मतलब ये नहीं है कि अमेरिका, अब यूके, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, कनाडा यहाँ से स्टूडेंट्स पढ़ने आते थे, बिल्कुल भी नहीं। इनसे भी जो गए गुजरे देश थे उस समय पे एजुकेशन के मामले में, ये अरब हो गए, आपका कतर हो गया, मलेशिया वगैरह हो गए, यहाँ से कुछ दो चार स्टूडेंट्स के यहाँ पढ़ने आ जाते थे, एडमिशन ले लेते थे, क्योंकि उनके वहाँ एजुकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर वैसा भी नहीं था।
पाकिस्तान में जो कॉलेज और यूनिवर्सिटीज थे वो अंग्रेज़ों के बनाए हुए थे और उस समय तक क्योंकि ज़्यादा टाइम नहीं हुआ था आज़ादी मिले तो पाकिस्तान ने तब तक उनको बर्बाद नहीं किया था। धीरे धीरे जो समय के साथ बर्बाद कर दिया उस इंफ्रास्ट्रक्चर को, अंग्रेज़ों का जो दिया हुआ इंफ्रास्ट्रक्चर था, चाहे वो एजुकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर हो, हेल्थ केयर हो, हॉस्पिटल्स हो, आपका रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर हो। पाकिस्तान को भारत से ज़्यादा रेल की पटरी मिली थी किलोमीटर के हिसाब से, उसको पूरी तरह बर्बाद कर दिया पाकिस्तान ने, हर चीज़ को बर्बाद कर दिया, ऐसे एजुकेशन को बर्बाद कर दिया। तो बात जब एजुकेशन और इकोनॉमी की आती है तो सिक्सटी सेवेंटीज़ का रोना रो रहे होते हैं। ऐसी बात जब पॉलिटिकल एनवायरनमेंट की आती है, सोशल फैब्रिक की आती है, सोशल एनवायरनमेंट की आती है, तो भी ये सिक्सटी सेवेंटीज़ का रोना रो रहे होते हैं कि भैया जियाउल हक से पहले तो हम इतने ज़्यादा लिबरल थे, हमारे यहाँ बिल्कुल भी अतिवाद नहीं था, हम इतनी ज़्यादा खुशहाली थी, ये था वो था फलाना था ढिमकाना था। मतलब हर पाकिस्तानी आज भी पास्ट में जी रहा है। ऐसी बात जब क्रिकेट की आती है तो इनके पास 92 का वर्ल्ड कप की बात करने के अलावा और कुछ नहीं होता। 92 का वर्ल्ड कप और 2017 की चैंपियंस ट्रॉफी, उसके अलावा इनके पास कुछ नहीं होता बताने के लिए कि भैया हमने ये उखाड़ा नहीं है, कुछ है ही नहीं इनके पास। आज भी पास्ट में जी रहे हैं। क्रिकेट की बात करो तो नाइन्टीज़ में जी रहे हैं ये लोग कि हमारे पास वकार यूनिस थे, वसीम अकरम थे, इमरान खान थे, जावेद मियांदाद था, ये था फलाना ढिमकाना। मतलब जावेद मियांदाद ऐसा बैट्समैन था, अगर वो आज खेल रहा होता ना, उसकी 25 की एवरेज नहीं होती। फिटनेस के नाम पे मतलब वो दबा के बटर चिकन पेलता था, बिरयानी खाता था। आज जिस हिसाब से क्रिकेट हो रहा है वो 25 की एवरेज मेंटेन नहीं कर पाता, फिटनेस ही नहीं रख पाता, मैच खेल ही नहीं पाता वो। किसी भी फील्ड की आप बात कर लो, सेक्टर की बात कर लो, पूरी पाकिस्तान की जो कौम है, पूरी पाकिस्तानी जनता, इनके सेलिब्रिटीज ही नहीं, एक्सपर्ट्स ही नहीं, आम जनता भी पास्ट में जी रही है और ये लोग खुश हैं उससे। लेकिन सवाल ये उठता है कि कोई भी समा व्यक्ति हो, समाज हो, देश हो, अगर वो पास्ट में जी रहा है तो क्या अच्छी बात है? आप पास्ट का सोच के कब खुश होते हैं? कब खुश होंगे आप अपने अतीत के बारे में सोच के? जब आपका जो आज है वो अतीत से बुरा हो, वो अतीत के ही गुणगान कर करके खुश हैं वहाँ के, मतलब बातें कर करके 92 में हमने वर्ल्ड कप जीता था, 60 सेवेंटीज में हमने ये उखाड़ा था, हमने एटम बम बनाया था, परमाणु बम बनाया था, तो भाई क्या उखाड़ लिया तुमने? उसको ही सोच सोच के खुश होते रहते हैं, उसी के गुणगान करते रहते हैं आज भी। मतलब इन पाकिस्तानियों में अगर जरा सा भी कॉमन सेंस होता तो ये 92 वर्ल्ड कप की जीत को आज की डेट में अभिशाप मान रहे होते, रो रहे होते कि भैया हमने क्यों जीता था 92 में वर्ल्ड कप, ना जीतते तो अच्छे रहते, क्योंकि अगर ये 92 में वर्ल्ड कप ना जीतते तो इमरान खान इतना बड़ा हीरो ना बनता। अगर वो इतना बड़ा हीरो ना बनता तो आज पाकिस्तान का प्रधानमंत्री ना होता, सैंक्शंस लगवाने जा रहा है तुम्हारे ऊपर। तुम्हारा जो 92 का वर्ल्ड कप विनिंग चैंपियन है, तुम्हारा जो आज का प्रधानमंत्री है, तुम्हारे ऊपर सैंक्शंस लगवाने वाला है कुछ दिनों में। ले लेना मजे। अबे जिन देशों से थोड़ा बहुत चंदा मिल जाता है, पैसा मिल जाता है ना, वो भी बंद हो जाएगा। इमरान खान पहले अपने लिए चंदा मांगता था, डैम बनाना है तो चंदा दे दो, चंदा ले लिया, डैम नहीं बना। आधे लोग तो इसका फोन इसीलिए नहीं उठाते कि भैया पैसे मांग लेगा, बड़ी महंगी पड़ जाएगी कॉल एक, एक दो मिनट की। फिर अफगानिस्तान के लिए, तालिबान के लिए चंदा मांगने लगा। तालिबान के लिए मतलब जहां जाए वहां भैया तालिबान को पैसे दे दो, तालिबान को पैसे दे दो। अब बिल गेट से भीख मांग लिया, बिल गेट से कह रहा है कि भैया तालिबान की मदद कर दे, वहां पे कुछ इन्वेस्टमेंट कर दे, उनको पैसा दे दे। अब जो बाइडन कॉल नहीं उठा रहा तो इसको लगता है जो बाइडन के बाद अमेरिका में जो सबसे पावरफुल आदमी है वो बिल गेट्स ही है। तो अब बिल गेट्स से इमरान खान ने पैसे मांग लिए तालिबान के लिए। और अब जो रमीज राजा आया है पीसीबी का नया चेयरमैन, उसको भी चंदा मांगने पे लगा दिया। मतलब वो अब जाके कराची स्टॉक एक्सचेंज में लोगों से चंदा मांग रहा है। कराची के बिजनेसमैन जो हैं, बड़े बड़े व्यापार जगत के लोग हैं, व्यापारी हैं, उनसे चंदा मांग रहा है कि भैया हमारी हेल्प कर दो, क्रिकेट को चलाना है, क्रिकेट को ऊपर लेके जाना है। मतलब वो रमीज राजा अपनी, जिसने अपनी जिंदगी में पूरे करियर में दो चार छक्के मारे होंगे, वो टी ट्वेंटी के ऊपर बात कर रहा है। वो भी नाइनटीज में कह रहा है, नाइनटीज में हमें नाइनटीज में जैसे खेलते थे वैसे खेलना है। अरे नाइनटीज में क्रिकेट कितना होता था, आज कितना क्रिकेट होता है, वैसे नहीं खेल सकते आप लोग। फियरलेस, बस फियरलेस एक शब्द पकड़ लिया है। हर पाकिस्तानी नेता हो, इनके पीसीबी के चेयरमैन हो, कोई भी आदमी हो, पूरी पाकिस्तानी जनता को एक ट्रक की लाइट के पीछे लगा देते हैं। पैनामा हुआ नवाज शरीफ से, इन्होंने इस्तीफा लेके छोड़ा। अब ये पेंडोरा पेपर्स हुआ है तो इमरान खान से कोई इस्तीफा नहीं मांग रहा है। इसके मंत्रियों के नाम है, फौजियों के नाम तो हो नहीं थे। मतलब हमारी आबादी कितनी ज्यादा है, हमारे 300 नाम है शायद, और पाकिस्तान के 700 नाम है पेंडोरा पेपर्स में। जो ऑफशोर कंपनीज हैं, पाकिस्तान जब 25 करोड़ की आबादी है, हमारी 125 करोड़ की, हमारे 300 नाम है, पाकिस्तान की 25 करोड़ की है, 700 नाम है, दुगने से भी ज्यादा। मतलब रेशो का मिसमैच देखिए आप। इतना करप्शन करने के बाद आप लोगों से कहते हो कि भैया हमें भीख दे दो, हमें चंदा दे दो, हमें पैसा दे दो, विदेशों में जाके मुंह खोल के पैसा मांग लेते हो बेशर्मों की तरह। ऐसे यूएन में दुनिया इतना मजाक उड़ा रही है कि आदमी यार चलो एक बार हो गया, दो बार हो गया, लेकिन ये जब भी यूएन में आता है एक ही रोना रोता है, कश्मीर कश्मीर, और इस बार तालिबान और ऐड कर दिया उसमें अफगानिस्तान। मतलब वहां जाता, अगर आपको दुनिया से पैसा ही चाहिए तो आप बताओ कि भैया हम क्या कर रहे हैं, हम इकोनॉमी को इंप्रूव करने के लिए क्या कर रहे हैं, हम एजुकेशन को इंप्रूव करने के लिए, हेल्थ केयर को इंप्रूव करने के लिए हम क्या कर रहे हैं, हमारी आगे की योजनाएं क्या हैं। कुछ नहीं होंगी तो बताएगा ना वो आदमी, कुछ पता ही नहीं है यार वो। ले लो भैया ऑक्सफोर्ड एजुकेटेड, इकोनॉमी वगैरह छोड़ो, तुम्हारा जो डॉलर के मुकाबले रुपया है वो अपना बदतर परफॉर्मेंस पे इस टाइम एशिया की वर्स्ट करेंसी बन गया पाकिस्तानी रुपी, 170 को क्रॉस कर गया डॉलर के मुकाबले। तेल के प्राइसेस तुम्हारे यहाँ ऑल टाइम हाई पे, हाई पे हैं। महंगाई इन्फ्लेशन रेट जो है ऑल टाइम हाई पे है। अनएम्प्लॉयमेंट, बेरोजगारी ऑल टाइम हाई पे है। आप मेरी जो मैं बात बोलने जा रहा हूं उसको मार्क कर लीजिएगा। आज से 2-3 साल बाद, ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, ज्यादा से ज्यादा 3 साल बाद ये पाकिस्तानी ये कह रहे होंगे कि तो 2019, 18, 19, 20 के दिन थे ना, 3-4 साल थे, ये तो बहुत अच्छे थे, गोल्डन एज थी। इतना बुरा हाल हो चुका था पाकिस्तान का, बेरोजगारी के मामले में, मामले में, महंगाई के मामले में, अर्थव्यवस्था के मामले में इतना बुरा हाल हो चुका कि पाकिस्तानी रो रहे होंगे बहुत ज्यादा। पाकिस्तानी ये कह रहे होंगे आज से 3-4 साल बाद कि भैया 2018-19 में पहले 3-4 साल पहले हमें 200 रुपए किलो ही सही आटा मिल तो जाता था, 200 रुपए 300 रुपए लीटर ही सही दूध हमें मिल तो जाता था। ये पाकिस्तान का हाल आने वाले समय में होने वाला है। 22 रिपब्लिकन सेनेटर्स ने वहां पे बिल प्रस्तुत कर दिया है, टेबल कर दिया है। वो बिल पास नहीं होगा क्योंकि उसको डेमोक्रेट्स का समर्थन नहीं है, सरकार की बैकिंग नहीं है। वो बिल हो सकता है कि पास ना हो और ज्यादातर चांसेस यही कि पास नहीं होगा, लेकिन ये अमेरिकन माइंडसेट का बहुत बड़ा एक इस टाइम पे इंडिकेशन है ये बिल। उस बिल का किसी ने खुल के आलोचना नहीं की है अमेरिका में, डेमोक्रेट ने भी, किसी न्यूज शो में, टॉक शो में किसी भी एक्सपर्ट ने, या पॉलिटिशियंस को तो छोड़िए, किसी एक्सपर्ट ने भी उस बिल को बैश किया नहीं है। तो दोस्तों आज के इस पॉडकास्ट में मैं आपको यही बताना चाह रहा था कि पूरे का पूरा पाकिस्तान अब्दुल रज्जाक ही नहीं, पूरे का पूरा पाकिस्तान अतीत में जी रहा है और आज से 3-4 साल बाद ये और भी ज्यादा अतीत में जी रहे होंगे। ये कह रहे होंगे कि नवाज शरीफ को वापस लिया, वो चोर था, जैसा भी था भैया, उसके कार्यकाल में कम से कम हमें 2 वक्त की रोटी तो मिल रही थी, अब तो वो भी नसीब नहीं हो रहा। ये 3-4 साल बाद आज से ये कह रहे होंगे। आप मेरी बात को मार्क कर लीजिए। अगर आपको ये पॉडकास्ट पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। जल्दी मिलेंगे एक और वीडियो के साथ। जय मां भारती, जय हिंद।